सेशन तो पहला परदानमंत्री नरिंदर मोदी वलो मीडिया नू संबोधन किता गया इस दुरान परदानमंत्री नरिंदर मोदी केंदे नजरारी ने कि एह सेशन बहुत महतापुरन अते सरकार हर विशे दे खुली चर्चा करन्दी ली त्यारे इस दुरान परदानमंत्री एवी कहा कि सरकार हर सवाल दा जवाब देण नू वित्यार है विरोध्य नो बोल दें उना कि है कि देश दे वीचे सक्रात्मक चर्चा करंदी लूड इस दे नाल ही परदानमंत्री मोधी ने पोर की कुछ के आउसुन दिया नमस्कार साथियों समस्वत का ये सत्र अत्यनत महत्मपून है देश आजहादी के अमरित महुत्सव मना रहा है हिंदुस्तान में चारों दिशाओं में से इस आजहादी के अमरित महुत्सव के निमित रचनात्मक सकारात्मक जन हित के लिए राष्ट हित के लिए सामान्य नागरिक अनेक कारिकम कर रहे हैं कदम उठा रहे हैं और आजहादी के दिवानों ने जो सपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए सामान्य नागरिक भी इस देश का अपना कोईन कोई दाईत्व निभाने का प्रयास कर रहा है ये खबरें ये अपने आप में भारत के उजबल भविश्य के लिए शुप्र संकेत हैं कल हमने देखा है पिछले दिनों संविधान दिवस भी नए संकल्प के साथ संविधान के स्पिरिट को चरितार्थ करने के लिए हर किछी के दाईत्व के समन्द में पूरे देश ने एक संकल्प किया है इन सब के परिपेक्ष में हम चाहेंगे देश भी चाहेगा देश का हर सामान नागरिक चाहेगा कि भारत का संसत का यह सत्र और आगे वाने आज वाले वह सत्र आजहादी के दिवानों की जो भावनाएं थी जो स्पिरिट था आजहादी के अमरुत महुत सब का जो स्पिरिट है उस्पिरिट के अनुकूल संसत भी देश हित में चर्चाएं करें देश की प्रगती के लिए रास्ते खोजें देश की प्रगती के लिए नए उपाएं खोजें और इसके लिए यह सत्र बहुत ही विचारों की समरुद्धि वाला दूरगामी प्रभाव पैदा करने वाले सकारात्वग निर्णवाला बने मैं आशा करता हूं कि भविश्य में संसत को कैसा चलाया कितना अच्छा कॉंट्रिबिशन किया उस तरायु पर तोला जाए न कि किसने कितना जोर लगा करके संसाथ के सत्र को रोक दिया यह मांदन नहीं हो सकता है मांदन यह होगा कि संसाथ में कितने घंटे काम हुआ कितना सकारत्व काम हुआ हम चाहते हैं सरकार हर विशे पर चर्चा करने के लिए त्यार है खुली चर्चा करने के लिए त्यार है सरकार हर सवाल का जवाब देने के लिए त्यार है और आजादिक अमर्क भावत्सव में हम ये भी चाहेंगे कि संसद में सवाल भी हो, संसाद में शांती भी हो हम चाहते हैं संसद में सरकार के खिलाब सरकार की नीचियों के खिलाब जितनी आवाद प्रकर होनी चाहिए हो लेकिन संसद की गरीमा स्पीकर की गरीमा चैर की गरीमा इस सब के विशह में हम वो आचरन करें जो आने वाले दिनों में देश की युवा पीडियू को काम आए पिछले सत्र के बाद नए वेरियन की खबरे भी हमें और सतर करती है और सजग करती है मैं साउसद के सभी साथ्यों को भी सतर्क रहने के लिए प्रार्षना करता हूं आप सभी साथ्यों को भी सतर्क रहने के लिए प्रार्षना करता हूं क्योंकि आप सबता उत्तम स्वास्त देश स्वास्यों का उत्तम स्वास्त ऐसी संकट की घड़ी में हमारी प्रात्विक्ता है देश के 80 करोर से अधिक नागरिकों को इस कोरोना काल के संकट के में और अधिक तकलीफ नहों हो इसलिए प्रधान मंत्री गरीब के लियान योजना से अनाच मुक्त में देने की योजना चल रही है अब इसे मार्च 2022 तक समय आगे कर दिया गया है करिब 2,60,000 करोड रुपिय की लागत से 80 करोड से अधिक देश वासियों को गरीब के घर का चूला जलता रहे इसकी चिंता की गई है मैं आशा करता हूँ कि इस सत्र में देश वित के निर्णे हम तेजी से करें मिल जुल करके करें सामान इमानवी की आशा अपेक्षाओं को पूर्ण करने वाले करें ऐसी मेरी अपेक्षा हैं बहुत बहुत धन्यवाद